नमस्कार, मैं Geetanjali Verma, assistant professor drawing and painting, S M M government girls college Bhilwara. B part second के थ्योरी पेपर में इस वीडियो में हम खजुराहो मंदिरों से संबंधित अध्ययन का अंतिम भाग जानेंगे, जिसमें खजुराहो मूर्ति शिल्प की विशेषताओं के आधार पर जो छह भागों में उसे बांटा गया है, उनका हम अध्ययन इसमें करेंगे। साथ ही विभिन्न मूर्तियों को भी हम दृश्य रूप में देखेंगे चित्रों के माध्यम से। जो खजुराहो की मूर्ति शिल्प की विशेषताएँ हैं, उनके आधार पर जो छह भाग हैं, उनमें पहला है देवी देवताओं की सभंग मूर्तियाँ, जिनमें तीर्थंकर, विष्णु, शिव आदि की मूर्तियाँ हैं। दूसरा है प्रमुख देव के पार्श्व में सहायक देवी देवताओं की मूर्तियाँ, जो कि त्रिभंगी हैं, जैसे नवग्रह, शक्ति स्वरूपा, अवतारों आदि की। तीसरी है नारी सौंदर्य, लावण, श्रृंगारत आकृतियाँ, सुर सुंदरियों व अप्सराओं के रूप में अंकित। स्तंभों पर चारों ओर से गढ़ी गई हैं और दीवारों पर सामने से गहराई तक उन्हें बनाया गया है। हाई रिलीफ जिसे कहा जाता है, उसमें ये उत्कीर्णित की गई हैं। विविध स्थलों पर विभिन्न क्रियाकलापों में लीन आकृतियों का संयोजन अगला भाग है। पांचवा हिस्सा है देवों, छोटे गणों, गंधर्वों, किन्नरों एवं विद्याधरों आदि का प्रतीकात्मक अंकन। और छठा जो भाग है इन मूर्तियों का, मूर्ति शिल्पों का, उनमें है काम कला से संबंधित प्रतिमाएँ, जिनमें मैथुन, आलिंगन आदि के दृश्य। हालाँकि ये मात्र दस प्रतिशत ही जो संपूर्ण मूर्ति शिल्पांकन है उसका है। इस प्रकार के दृश्य प्राय मध्यकालीन सभी केंद्रों में दर्शाए गए हैं। इससे पहले जो हमने कोणार्क का अध्ययन किया, वहाँ पर भी कोणार्क के मंदिरों में भी इस तरह के मूर्ति शिल्पों का उत्कीर्णन किया गया है। इस समय का शिल्प समाज में सदैव बहस का विषय बना रहा है। तो यहाँ पर हमारा खजुराहो मंदिरों का अध्ययन समाप्त होता है और उससे संबंधित विभिन्न जो चित्र संकलन मैंने किया है, उसमें हम इनकी खूबसूरती देख सकते हैं। क्यों ये मूर्ति शिल्प विश्व प्रसिद्ध है, ये हम इन चित्रों के माध्यम से जान सकते हैं। यह विष्णु का उत्कीर्णन है, मूर्ति शिल्प है, जो कि लक्ष्मण मंदिर में स्थित है। हम देख सकते हैं बहुत सुंदरता से और।
षडंग के सभी तत्वों का प्रयोग इसमें देखा जा सकता है। यहाँ विभिन्न मुद्राओं में बने मूर्ति शिल्प हैं। यहाँ मानव आकृतियों के साथ पशु आकृतियाँ भी निर्मित हैं, जिनमें लावण्य देखने को मिलता है। मानव आकृतियाँ तो हैं ही लावण्यपूर्ण। आदि अनादि स्वरूप हम देख सकते हैं, बहुत सुंदरता से उत्कीर्णित किया गया है। लयात्मक जो गति इसमें दिखाई दे रही है, भारतीय मूर्ति शिल्प का एक सुंदरतम उदाहरण यहाँ हम देख सकते हैं। मनुष्यों के साथ पशुओं का भी सजीव अंकन इस इन मंदिरों में किया गया है, उसे हम इस चित्र के माध्यम से देख सकते हैं। पूरे मंदिर की बाहरी दीवारों पर जो उत्कीर्णन है वह अद्वितीय, देखने लायक है और इतनी बारीकी से काम जो किया गया है, जो कि इसे विश्व धरोहर का दर्जा दिलाता है। इस चित्र के द्वारा हम देख सकते हैं बहुत बारीकी से जो शिल्पी हैं उन लोगों ने इसमें कार्य किया होगा और बहुत मेहनत से कार्य किया होगा। विभिन्न मुद्राओं में नायक नायिकाएं अपने सुंदरतम स्वरूप में इन मूर्तियों का गठन किया गया है, इन्हें बनाया गया है बहुत सुंदर तरीके से और लावण्य का पूरा ध्यान रखा गया है। यह एक विशिष्ट हिस्सा है इन मूर्ति शिल्पों का, शालभंजिका, जो कि छज्जों के साथ जुड़ी हुई बनाई गई हैं स्त्री आकृतियाँ और लोचदार त्रिभंगी मुद्रा में बनाई गई हैं। इन्हें शालभंजिका कहा जाता है। एक अन्य शाही दरबार का दृश्य जो कि लक्ष्मण मंदिर में, जो कि इन मंदिरों में जीवन से जुड़े सभी आयामों को अंकित किया गया है, उसी का एक उदाहरण हम यहाँ देख सकते हैं। दरबार में विभिन्न आकृतियाँ बनाई गई हैं। महाराजा के सामने एक स्त्री आकृति है और पीछे दासियाँ उत्कीर्णित की गई हैं।
श्रृंगारत महिलाएँ, स्त्रियाँ, नायिकाएँ, जो कि जहाँ नायिका होती है वहाँ श्रृंगार आवश्यक रूप से जोड़ा जाता है। हम यहाँ बहुत सुंदर मूर्तियाँ नायिकाओं के श्रृंगार की देख सकते हैं। इसी के साथ हमारा खजुराहो मंदिरों से संबंधित अध्ययन पूर्ण होता है। धन्यवाद।